नमस्कार दोस्तों, श्यामा हेल्पिंग सेंटर पर आपका स्वागत है। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहां पर बिहार डीएलएड सत्र 2024 से 26 में एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ऑनलाइन एप्लीकेशन यानी कि ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने का जो तिथि है जारी कर दिया है। दोस्तों यहाँ पर आगे मैं आपको सारी डिटेल्स बताऊंगा कि कब से फॉर्म भरा जाएगा, लास्ट डेट कब रहने वाला है, इसका जो एप्लीकेशन फ़ी है कितना रहने वाला है, इसका एग्जाम कब होगा, सारी डिटेल्स आपको आगे मिलेंगी। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो, और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे और इसको लाइक भी कर देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। दोस्तों ये आपका न्यूज़पेपर है जो कि कैमूर जिले का है। यहाँ पर आप देखिए, डीएलएड में दाखिले के लिए विद्यार्थी सात से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। दोस्तों सात यानी कि सात फरवरी से जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है शुरू हो जाएगा। और दोस्तों इसका जो अंतिम तिथि रहने वाला है यानी कि लास्ट डेट, तो यहाँ पर देखिए आपका अंतिम तिथि 20 फरवरी निर्धारित की गई है, यानी कि जो आपका लास्ट डेट रहेगा 20 फरवरी रहेगा। दोस्तों यहाँ पर ये जो डेट है इसको बढ़ाया भी जा सकता है दो चार दिन के लिए। दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ठीक है, आगे इस जो न्यूज़ है इसमें क्या लिखा है। यहाँ पर देखिए, diploma in elementary education DElEd में नामांकन के लिए छात्र छात्राओं से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सात फरवरी से ऑनलाइन आवेदन मांगा है। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है बीस फरवरी निर्धारित की गई है। बिहार बोर्ड ने इसे संबंधित निर्देश उन शिक्षण संस्थानों को भी दिया है जहां इन्हें दाखिला लेना है। आवेदन करने वाले छात्रों की विभाग की ओर से परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा में सफल होने के बाद छात्रों का नामांकन होगा, यानी अगर आप पास करेंगे तो आप लोग का यहाँ पर कॉलेज में स्कूल में एडमिशन किया जाएगा। यहाँ पर जो भभुआ के डाइट है, ठीक है, उसके प्राचार्य से जो बात किया गया है, जो प्रवक्ता होंगे, जो इसके एडिटर होंगे, तो उन्होंने यहाँ पर बोला है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से नामांकन की प्रवेश परीक्षा ली जाती है। नामांकन के लिए आवेदन करने वाले छात्रों को इंटरमीडिएट एवं मैट्रिक से जुड़े अंक पत्र सहित शैक्षणिक प्रमाण पत्र एवं जाति आय निवास के साथ आवेदन करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा यह भी आपको बता दिया गया है। यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट लगेगा आपका शैक्षणिक यानी कि इंटर का, मैट्रिक का अंक प्रमाण पत्र, मार्कशीट, उसके बाद यहाँ पर और भी कोई आपका शैक्षणिक प्रमाण पत्र होगा तो वो लगेगा। उसके बाद जाति हो गया, आय हो गया, निवास हो गया, और यहाँ पर जो ओबीसी से है उनका ओबीसी एनसीए लगेगा और ईडब्ल्यूएस का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, और यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और आधार कार्ड भी लगेगा आपका।
और जो आपका फॉर्म भरा जाएगा ये ऑनलाइन भरा जाएगा। नामांकन करने के बाद बिहार विद्यालय परीक्षा समिति छात्रों का एडमिट कार्ड जारी करेगी, जिसके आधार पर छात्र प्रवेश परीक्षा में शामिल होते हैं। यहाँ पर देखिए परीक्षा का प्रारूप कैसा होगा, तो देखिए जो आपका परीक्षा में 120 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जानकार बताते हैं कि परीक्षा भी ऑनलाइन ही ली जाएगी। यहाँ पर जो आपका एग्जाम होगा ऑनलाइन मोड में होगा, सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। इस परीक्षा में 120 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सारे प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के बहुविकल्पीय होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन होंगे। दोस्तों अब बात करें यहाँ पर सिलेबस का, तो यहाँ पर देखिए परीक्षा में सामान्य हिंदी से 25, गणित से 25, विज्ञान से 20, सामाजिक अध्ययन से 20, अंग्रेजी से 20, तार्किक एवं विश्लेषण क्षमता से 10 अंक के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, पास करने के लिए आपको कम से कम 35 अंक लाना होगा। आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को 30 अंक लाना होगा। इंटर वार्षिक परीक्षा में शामिल होने वाले जिनका परिणाम नहीं आया है वह भी डीएलएड प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। तो दोस्तों इस बार जो इंटर का एग्जाम देंगे जिनका कि अभी रिजल्ट नहीं आया है वो लोग भी इसके फॉर्म को भर सकेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जब आपका यहाँ पर चयन होगा तो उसके लिए आपको इंटर परीक्षा में कम से कम 50% अंक लाना होगा और जो रिजर्वेशन कैटेगरी से आते हैं उनको पाँच अंक का छूट भी मिलेगा। तो यानी उनका पाँच नंबर यानी कि पाँच परसेंट हो सकता है, पैंतालीस परसेंट यहाँ पर लिखा गया होगा, अंक नहीं परसेंटेज का बात किया होगा होगा। तो यहाँ पर जो रिजर्व कैटेगरी से आते हैं उनका पैंतालीस परसेंट हो सकता है। यहाँ पर तो आपको पता चल गया कि कब से फॉर्म भरा जाएगा, सात फरवरी से। फाइनली यहाँ पर बीएसईबी ने डेट जारी कर दिया है, अभी ऑफिशियल नहीं आया है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर जो डाइट के हेडमास्टर हैं उनसे पूछा गया है, तो इन लोगों के पास पहले से ही सारी जानकारियाँ होती है, अंदर के लोग हैं विभाग के, तो इनको पता होगा। तो यहाँ पर सात फरवरी से आप लोग का ऑनलाइन जो फॉर्म है शुरू हो जाएगा और इसका जो लास्ट डेट रहने वाला है बीस फरवरी रहने वाला है। दोस्तों ये जो ऑनलाइन आवेदन था जो कि इसका बीएसईबी का कैलेंडर आया था उसमें दस जनवरी से ही दिया गया था फॉर्म भरने का, लेकिन यहाँ पर अब सात फरवरी से किया जा रहा है, लगभग एक महीना बाद। तो इसका एग्ज़ाम भी जो डेट फिक्स किया गया है मार्च में, हो सकता है ये भी आपका एक महीने आगे बढ़ जाए, अप्रैल में देखने को मिल सकता है आप लोग का एग्ज़ाम जो होगा। हो सकता है उसी डेट पर हो जाए, लेकिन इतना जल्दी करेंगे नहीं, तो मार्च लास्ट या फिर अप्रैल का फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में आप लोग का इसका एग्ज़ाम होने की संभावना है। दोस्तों यहाँ पर ये कैमूर जिले का जो सीट है, कितना किस स्कूल में है, किस कॉलेज में, उसका दिया हुआ है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। डाइट के लिए सौ है, राजा शंकर बीएड कॉलेज में पचास है, सबका यहाँ पर दिया गया है, तो आप लोग देख लेंगे। अगर इस पर कुछ नया अपडेट आता है, कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी, तो मैं नई वीडियो के माध्यम से आप लोग को सूचित कर दूंगा।
अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप हमें टेलीग्राम ग्रुप पर मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे या फिर कमेंट में भी पूछ सकते हैं। टेलीग्राम में सारी अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं लाइव, तो सबसे पहले आपको वहीं मिलेगी। तो आप लोग अगर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो आप लोग के लिए फ़ायदा रहेगा। और दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देंगे, अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।